Friends, welcome to biology point. आज का हमारा टॉपिक है परागण, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं पॉलिनेशन। पॉलिनेशन के हम यहाँ पर आपको डेफिनेशन दे रहे हैं कि किसी पुष्प के पराग कणों का उसी पुष्प अथवा या फिर उसी जाति के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुँचने की जो प्रक्रिया होती है उसे हम क्या कहते हैं, परागण। अब हम बात करेंगे कि परागण हम किसे बोल रहे हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि हम ये परागकण किसे बोल रहे हैं। परागकण जो है आप इधर देख रहे हैं, मैंने डायग्राम बनाया है। ये जो परागण होते हैं ये इस प्रकार के पराग कोश होते हैं। इनका और छोटा स्ट्रक, मतलब कि पहले परागकोश होते हैं, उसके अंदर फिर परागकण पाए जाते हैं जो कि छोटे-छोटे से पाउडर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, जो मतलब चिपक जाते हैं किसी भी कीट के पंख पे। और इस पे ये जो परागकण होते हैं और ये जो परागकोश है, ये पूरा जो है ये मेल पार्ट होता है, ये नर भाग होता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने ये डायग्राम बनाया है, इसमें ऊपर स्टिग्मा बनाया है जिसे हम हिंदी में वर्तिकाग्र कहते हैं। वर्तिकाग्र जो होता है ये फीमेल पार्ट होता है, मादा जननांग भाग होता है। चलिए अब देखिए, पर ये डेफिनेशन आपको समझा देते हैं कि ये पुष्प है। मैंने एक सिंपल सा फ्लावर का स्ट्रक्चर बना रखा है जो आप लोग भी अपनी कॉपी में बना सकते हैं। इस पे जो परागकण है, है ना, इसमें परागकण लगे हुए हैं। ये परागकण इसी पुष्प, उस, इसी फ्लावर, ये जो परागकण है इसी फ्लावर के वर्तिकाग्र पे चले जाएंगे या फिर किसी और फ्लावर के वर्तिकाग्र पर, है ना, वर्तिकाग्र पर जाएंगे, स्टिग्मा पर जाएंगे। परागकण जो है वो कीट कोई आकर परागकण पे बैठ गया और उस कीट के पंखों में, उसके पैरों में जो होता है वो परागकण जो होते हैं वो उसके पैरों में चिपक जाते हैं और फिर वो कीट जो है वो उड़कर किसी और पौधे के फ्लावर पे जाकर बैठेगा। तो उस आ, मतलब उसी जाति का होना चाहिए ना, किसी अन्य जाति के उस पर नहीं जाएगा, उसी जाति के किसी अन्य पौधे के फ्लावर पे जाके बैठेगा और उसके वर्तिकाग्र पर, स्टिग्मा पर बैठेगा, तो उस कीट के पंख में जो लगे थे परागकण वो इस वर्तिकाग्र के ऊपर लग जाएंगे, है ना। इस प्रकार से फिर ये जो परागकण है वो धीरे धीरे नीचे ओवरी में जाएंगे। यहाँ पर पोलन जर्मिनेशन की प्रक्रिया होगी। पोलन जर्मिनेशन के द्वारा पोलन ट्यूब का निर्माण होता है और उसके द्वारा ये जो परागकण हैं ये इस निषेचन की प्रक्रिया होगी इसके अंदर, ओवरी के अंदर, ठीक है। अब परागण जो होता है वो दो टाइप का होता है। एक होता है सेल्फ पॉलिनेशन जिसे हम बोलते हैं स्वपरागण। अब स्वपरागण जो है मैंने अपने पहले वीडियो में बताया है आपको, इसलिए यहाँ पर हम सिर्फ पर परागण की बात करेंगे। फिर भी मैं आपको बता दूं, देखिए स्वपरागण मतलब क्या होगा, कि ऐसा परागण स्व, उसके नाम से स्पष्ट हो रहा है स्व, तो स्व मतलब सेल्फ का, तो जो सेल्फ उसी पौधे के फ्लावर के ऊपर जो पॉलिनेशन होगा तो उसको सेल्फ पॉलिनेशन बोलते हैं। वो क्रॉस पॉलिनेशन नाम से स्पष्ट हो रहा है पर परागण, पर मतलब किसी और पौधे के फ्लावर के साथ में अगर पॉलिनेशन की प्रक्रिया होती है, एक फ्लावर है अगर किसी दूसरे पौधे के फ्लावर के साथ में परागण की प्रक्रिया होगी तो उसको हम बोलेंगे पर परागण या क्रॉस पॉलिनेशन। इसके नाम से स्पष्ट है, क्रॉस यानी किसी और के साथ में। चलिए इसकी डेफिनेशन हम देख लेते हैं। एक पौधे के पुष्प के परागकण अपने ही जाति के किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर जब पहुंचते हैं तो इस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, पर परागण, है ना। कोई पौधा है उसके ऊपर फूल लगा हुआ है, उस फूल में से कुछ परागकण उड़कर, या अब एक चीज और कि परागण पर परागण जो होता है वो कई विधियों के द्वारा होता है, जल के द्वारा होता है, वायु के द्वारा होता है, कीटों के द्वारा होता है। तो ये बहुत सारी प्रक्रियाओं के विधियों के द्वारा होता है, जो ये विधियां मैं आपको अपने अगले वीडियो में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो इन विधियों के द्वारा ये परागण की प्रक्रिया होती है और उसके द्वारा ये अपनी ही जाति या किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं। अब हमने यहाँ पर परागकण भी स्पष्ट किया है और वर्तिकाग्र जो है ये इसको बोलते हैं वर्तिकाग्र, है ना। ये जो ये वाला जो हिस्सा है इस हिस्से को हम बोल रहे हैं वर्तिकाग्र। ये क्लियर होना चाहिए आपको पहले। तो इस प्रक्रिया को हम पर परागण कहते हैं। पर परागण की प्रक्रिया जो है इसका उदाहरण है यहाँ पर जो पपीता और मक्के के पौधा होता है, इनमें जो है पर परागण पाया जाता है। पर परागण के लिए पौधों में कुछ महत्वपूर्ण गुण पाए जाते हैं। फर्स्ट पॉइंट है हमारा यहाँ पर कि ये जो पौधे होते हैं ये एक लिंगी भी हो सकते हैं। ये जो पुष्प होते हैं, है ना, इन पौधों पे जो पुष्प लगते हैं, फ्लावर लगते हैं, ये फ्लावर जो है वो एक लिंगी, मतलब एक लिंगी को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ये बाइसेक्सुअल नहीं है, ये यूनिसेक्सुअल, एक लिंगी मतलब यूनिसेक्सुअल या फिर उभयलिंगी होते हैं। पुष्प जो इनके जो फ्लावर होते हैं वो बहुत ही बड़े आकार के, मतलब अच्छे बड़े-बड़े आकार के होते हैं, बड़े साइज के होते हैं और बहुत ही कलरफुल रंगीन होते हैं और बहुत ही आकर्षक अट्रैक्टिव होते हैं। अब ये इतने आकर्षक होते हैं, इसकी वजह से इनके ऊपर भौरे, मधुमक्खियाँ, फिर कीट जो भी है दूसरे, वो सभी इनकी तरफ आकर्षित होते हैं। पुष्प जो होते हैं इनके फ्लावर जो होते हैं उनमें अच्छी खुशबू होती है और इनमें मकरंद जो होता है नेक्टर पाया जाता है।
इन फ्लावर्स में वर्तिकाग्र जो होता है, इसको बोला था हमने वर्तिकाग्र, ये जो वर्तिकाग्र है ये चिपचिपा होता है थोड़ा सा और रोमी होता है, क्योंकि इस वर्तिकाग्र के ऊपर जब कोई कीट आके बैठेगा, है ना, ये परागकण इससे इस पे बैठा कोई और फिर इससे आकर इस वर्तिकाग्र के ऊपर बैठेगा, तो ये वर्तिकाग्र जो होता है वो चिपचिपा होता है, जिससे कि उस कीट के बैठने से उसके पैरों में जो परागकण लगे थे वो सभी इसके ऊपर चिपक जाएंगे और फिर परागकण जो है पोलन जर्मिनेशन के द्वारा अंदर एंट्री करेंगे। फिर फिफ्थ पॉइंट है कि पुष्प जो है उनमें परागण जो है वो विभिन्न विधियों के द्वारा किया जाता है। मैंने बताया आपको अभी, ये विधियां कीटों द्वारा, वायु द्वारा, जल द्वारा, ये विधियां जो है वो हम अपने अगले वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। और पर परागण के लाभ और हानि क्या होते हैं ये भी हम आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। Thank you very much friends.